स्टार प्लस पर टेलीकास्ट होने वाले सीरियल ये हैं चाहते में इन दिनों सारांश और रूद्र की किड्नैपिंग का ड्रामा देखने के लिए मिल रहा है जिसके चलते महिमा की भी वापसी होती है और अब प्रिशा अपना भेश बदल कर यहां उन्हें किड्नैपर्स के बीच मिली हुई है जिनों ने किया है सारांश और रूद्र को किड्नैपिंग ऐसे में जहां प्रिशा ने लिया है छोटो नाम के लड़के का पूरा रूप त हाँ वो हरीश के साथ मिली हुई है उसे खाना खिलाती है बना कर लेकिन कोई भी उसे नहीं पहचान पा रहा है किस चोटो के पीछे है प्रिशा यहां आप देखेंगे कि जब हरीश महिमा से मिलने के लिए जाएगा तो प्रिशा भी उसे कहेगी कि वो भी उसके साथ जाना जाता है हरीश उसे कहेगा कि वो वहां क्या करेगा लेकिन तब कहेगी प्रिशा कि उन्होंने कहा था कि वो उसे कुछ नया काम सिखाएंगे और तब हरीश प्रिशा यानि कि छोटू की बाते मान जाएगा और उसे अपने साथ लेकर जाएगा तब ही प्रिशा उन्हें कहेग कि प्रिशा ने बिर्यानी बनाई होती है वो महिमा के पास ले कर जाती है महिमा को अपनी आखों के सामने देखकर प्रिशा के होश और जाती है तब ही महीमा जब देखती है छोटू यानि कि प्रिशा को तो पूछती है हरिश से कि ये लड़का कौन है तो हो कहते हैं कि ये छोटू है इसे सब कुछ आता है और बिर्यानी भी इसी ने बनाई है तब ही आप देखेंगे कि अब महीमा प्रिशा के पास आएगी प्रिशा बहुत जादा घबराएगी कि अगर महीमा ने उसे देख लिया तो वो उसे देखते ही उसे पहचान जाएगी और जिसके बाद उसका भांडा फोड हो जाएगा वही शो के अपकमिंग एपिसोड्स काफ़ इंट्रोस्टिंग होंगे जहां प्रिशा को आएगी एक कमरे से सारांश के चिलाने की आवाज वो उस कमरे में पहुंचेगी तो देखेगी कि एक चेयर से सारांश को बांदा गया है रस्यों से वो सारांश को छोड़ाएगी और सारांश को कहेगी कि अब उसकी ममा आ गई है उसके साथ कुछ भी गलत नहीं होगा तभी महिमा वहाँ पर आएगी और प्रिशा अपना असली चेहरा उसे दिखाती नजर आएगी और कहेगी कि वो अपने पती और अपने बेटे को खुद से दूर नहीं जाने देगी लेकिन तभी महिमा तान देगी गन प्रिशा पर अब देखना ये होगा कि क्या अपने प झाल